हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज आप लोगों को इस लेक्चर से पहले मैं दो मिनट का आप लोगों को टाइम लूंगा, क्योंकि थोड़ा सा बच्चों को डाउट आ रहा है। बच्चों को पहला डाउट ये आ रहा है कि जो हम लोगों के इस लेक्चर के बाद आप लोगों को जो Gowhar Sir के पीडीएफ हैं वो कहाँ से मिलेंगे। तो मैं आपको सिंपल बता देता हूँ, ये जो पीडीएफ है आप लोग Telegram ग्रुप जो हम लोगों का है Triple S का, वहाँ पे जाएं, आप लोगों को इस लेक्चर के तुरंत बाद वो पीडीएफ वहाँ से मिल जाएंगे। दूसरी चीज़, ये जो वीडियो लेक्चर्स आपके सामने आ रहे हैं, जो ये पीडीएफ हम लोगों की तरफ से आपको मिलेंगे वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप में से जो बच्चों को डाउट आ रहा है कि जिन लोगों को डिटेल नोट्स या मॉक टेस्ट के लिए चाहिए, तो आप लोगों को मैंने कहा था एक ही जगह पे आपको सब चीज़ें कंपाइल्ड मिल जाएंगी, फिर वो अलग-अलग कंपोनेंट्स की कहाँ से, ऑलिव बोर्ड की ऐप से। तो ये दो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई थी। जो हमारे लेक्चर्स आप लोगों को डेली बेसिस पे मिलते हैं उनका पीडीएफ आपको Telegram ग्रुप से मिल जाएगा, और जो आप लोगों को अगर कंपाइल्ड नोट चाहिए एक ही जगह पे सारे के सारे कंपोनेंट्स, फिर वो आप लोगों को कंप्यूटर, हिस्ट्री, पॉलिटी, हर एक सेक्शन का, तो वो आपको ऑलिव बोर्ड की ऐप से मिल जाएगा। आप लोग इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। जे एंड के एग्जाम्स आप लोगों के सामने आएगा, जे एंड के एग्जाम्स पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहला आपको Assistant Registrar ही मिल जाएगा। अगर आप लोग वहां पे कोड यूज करते हैं Triple S का, तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। जो बच्चे पूछ रहे थे कि कोड क्या है, तो वहां पे आपको स्पेस नहीं डालनी Triple S में। दूसरा डाउट क्या आ रहा था बच्चों का, यहाँ पे मैं आपको वो भी क्लियर कर देता हूँ। जो दूसरा डाउट बच्चों को आ रहा है वो इस पार्ट में आ रहा है कि बच्चों को हम लोगों ने अभी हिस्ट्री की क्लासेस करवाई हैं स्टार्ट, इसी के साथ कल आपको पॉलिटी की क्लासेस मिल जाएंगी। तो जो बच्चों का डाउट आ रहा है वो आ रहा है कि ये जो यहाँ पे कंपोनेंट लिखा है, यहाँ पे लिखा है general knowledge about current affairs. तो पहली चीज़ मैं आपको बता दूं, ये एग्जाम आपका जेकेपीएससी कंडक्ट करवा रहा है, जेकेएसएसबी नहीं करवा रहा। जेकेएसएसबी आपको पहले ही चीज़ें बता देता है कि ये ये चीज़ें हैं। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू की अगर हम बात करें तो वहां पे जो लिखा है चीज़ आप देखिए, covering the subjects of history, geography, political science, economics. अब ये जो चार कंपोनेंट है इसमें जो आपको करंट अफेयर्स होंगे, जो भी नई करंट अफेयर्स आपके हिस्टोरिकल चीज़ों के ऊपर आ रहे होंगे या जियोग्राफी पे होगा या पॉलिटिकल साइंस पे या इकोनॉमिक्स पे होगा, वो हम कवर करेंगे। लेकिन आप लोगों को एक ओवरव्यू बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जेकेपीएससी का एग्जाम है, आप लोगों को ओवरव्यू पता होना चाहिए चीज़ों का, तभी आप लोगों को करंट अफेयर भी समझ आएंगे। और ऐसा कोई भी ऐसा रूल नहीं है जेकेपीएससी का, अगर आप पुराने पेपर्स उठाएंगे कि आपको सिर्फ करंट अफेयर ही पूछेंगे। तो ये चीज़ें आपको अभी समझाना ज़रूरी था। आज जो आपको लेक्चर अब मिलेगा वो आपको Gowhar Sir के अभी लेक्चर मिल जाएंगे, तो आप जो अब आवाज़ सुनेंगे वो Gowhar Sir की होगी। I hope आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। तो हमारा जो पीडीएफ है वो आपको Telegram ग्रुप पे मिल जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको वीडियो लेक्चर्स और जो पीडीएफ है वो दोनों फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे एंड से मिलेगा। अगर बच्चों आपको चाहिए कंपाइल नोट्स या फिर आप लोगों को जो मॉक टेस्ट हम लोग बाद में देंगे वो आपको ऑलिव बोर्ड के ऐप पे मिल जाएंगे। तो ये दो कंफ्यूजन थी, I hope clear होगी होगी। तो अब जो आवाज सुनेंगे वो Gowhar Sir की होगी। Okay guys, bye bye, take care, all the best, पढ़ते रहें। कल लास्ट डेट है इसकी रजिस्ट्रेशन की, तो आप लोग एग्जाम को आ, अप्लाई ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि इसका सिलेबस एक बार फिर मैं डिस्कस करूंगा एक महीने के बाद, तो आप लोगों को खुद पता चलेगा कि ये एफ ए के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम है। तो bye bye, take care, all the best, पढ़ाई करते रहें, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ।
Hello everybody, welcome to Triple S. This is Gowhar. This lecture is part of the series which I am providing, uh, for you people, which is completely free of cost and without any hidden or registration charges. This lecture series is in consonance with the syllabus that has pro be, that has been provided by the Jammu and Kashmir Public Service Commission for the post of, uh, Assistant Registrar Cooperative Societies. तो आज का लेक्चर जो है it is lecture 4 of the series. अगर आपने इससे पहले 3 लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप पहले वो देखिए, उसके बाद then you can come back and watch this, ठीक है। अ, तो before starting the lecture I have an important announcement to make here कि बहुत सारे जो मेरे पास क्वेश्चंस आते हैं उनका मैं कोशिश करता हूँ वहीं पे मैं आंसर दे पाऊँ, और जो यहाँ पे भी क्वेश्चंस आते हैं, अ, कमेंट्स में तो, अ, I try to answer those as well. लेकिन कुछ बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं सिमिलर पैटर्न के और सजेशंस भी मांग रहे हैं बहुत सारे अबाउट द एग्जामिनेशन या पेपर्स वेपर्स के बारे में, पेपर पिछले पेपर दिखाइए वगैरह वगैरह। मैं पेपर्स भी आपको प्रोवाइड करूँगा जो भी अवेलेबल होंगे। तो, अ, in that matter what I am doing this week is on Sunday, जो कमिंग संडे है उस दिन मैं 7 बजे 7 P M this Sunday I will be going live through my Instagram account, ठीक है। तो आपके अगर कुछ क्वेश्चंस है या आप कुछ, अ, पूछना चाहते हैं, रेलेवेंट क्वेश्चंस जो होंगे, ठीक है, रिलेटेड टू द एग्जामिनेशन, तो you can come there and join us and you will get your, you, I will try to solve out your queries and questions, ठीक है। संडे 7 पी एम जो कमिंग संडे है उस दिन हम ये करेंगे 7 बजे, तो आप मुझे इंस्टाग्राम, मेरे इंस्टाग्राम पे आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए let's now move on to the lecture today. तो दिस इज लेक्चर 4। तो starting with the MCQs, the first MCQ says cooperative movement, cooperative movement first started in. तो अगर, अ, इसका हम आंसर दे, कुछ लोग स्कॉटलैंड को टिक करेंगे क्योंकि हमने फेनविक वगैरह वहाँ से देखा था, लेकिन he is talking about the movement here, तो इसका आंसर होगा इंग्लैंड, क्योंकि वहीं से रॉचडेल पायनियर्स ने जब अपने प्रिंसिपल्स दिए, जिनको फिर आईसीए ने भी अडॉप्ट किया 3 बार विद रिविजन्स, तो रॉचडेल पायनियर्स ने जब अपना एस्टेब्लिशमेंट किया अपने कोऑपरेटिव सोसाइटी का, तब से ये बना as a movement, world over phenomena बन गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर इज इंग्लैंड।
चलिए moving on. The members of a cooperative society have, अब ये जनरल में बात कर रहा है कोऑपरेटिव सोसाइटी की, तो ये ही means to say a society which is now organised. कहने का मतलब he is talking about the modern cooperative society right now, ठीक है। तो members of a cooperative society have unlimited liability, limited liability, joint and several liability, joint liability. तो इसका आंसर है limited liability. They are just responsible for their own share and, uh, capital in the cooperative. उनका रिस्क लिमिटेड होता है जितना उनका कैपिटल, जितना उन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया होगा एक कोऑपरेटिव में, ठीक है। The International Cooperative Alliance, this is question number 3। The International Cooperative Alliance appointed a sub committee in dash year for the first formulation of principles of cooperative sector, ठीक है। फर्स्ट फॉर्मुलेशन कब हुआ कोऑपरेटिव, uh, प्रिंसिपल्स का? वो हुआ था इन द ईयर 1937, अगर आपको याद होगा तो, जो हमने कल ही पढ़ा था। 1937 में पहली बार अडॉप्ट किया आईसीए ने ऑफिशियली प्रिंसिपल्स को, रॉचडेल प्रिंसिपल्स से जो लिए गए थे, लेकिन उसकी सब कमेटी फॉर्म की गई थी 1934 में, ठीक है। इन्होंने फिर कुछ टाइम के बाद अपना रिपोर्ट सबमिट किया और ऑफिशियली इनको अडॉप्ट किया गया इन द ईयर 1937। तो कमेटी का फॉर्मेशन हुआ है इन द ईयर 1934, ठीक है। चलिए moving on. The International Cooperative Alliance revised the cooperative principles for the third time in its Manchester Congress in, किस साल तीसरी बार इन्होंने कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स को रिवाइज किया? किनको? कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स का मतलब है यहाँ पे रॉचडेल प्रिंसिपल्स, ठीक है। एक्चुअल कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स जो थे रॉचडेल प्रिंसिपल्स थे, ठीक है। तो पहली बार इन्होंने अडॉप्ट किया 1937 में इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस ने, दूसरी बार 1966 में और तीसरी बार 1995 में, ठीक है। तो ये जो पहली बार इन्होंने किया ना, इन्होंने रॉचडेल प्रिंसिपल्स में पहली बार कुछ माइनर चेंज की। ये जो इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस है ये खुद कंसिडर करता है कि हमने रॉचडेल प्रिंसिपल्स में 3 रिविजन्स किए, ठीक है, समझ आ रही है। ओरिजिनल कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स जिनको रॉचडेल प्रिंसिपल्स कहा जाता है, इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस खुद कंसिडर करता है कि हमने कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स में कितने रिविजन्स किए, 3 रिविजन्स। पहला 1937 को, दूसरा 1966 को और तीसरा 1995 को। ये हो गई पहली बात। दूसरी बात ये है, जो ऑथर्स है जिन्होंने किताबें लिखी हैं about all this cooperative theory and all, वो कंसिडर करते हैं कि इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस ने अपने पहली बार जो इन्होंने अडॉप्ट किए प्रिंसिपल्स उसके 2 रिविजन्स किए हैं, यानी Modern authors consider this to be adoption, this year to be adoption. पहली बार जब इन्होंने प्रिंसिपल्स लागू किए और उसके बाद दो रिविजन्स किए, समझ आ रहा? तो अगर क्वेश्चन आएगा आईसीए कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स में कितने रिवीजन हुए, उसमें दो रिवीजन हुए, 66 में और 95 में। लेकिन अगर जनरल आया कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स में कितने रिविजन्स हुए, उसमें तीन रिविजन्स या रिफॉर्मुलेशंस हुए या रिव्यूज़ हुए, एक 37 में, दूसरा 66 में, तीसरा 95 में। समझ आ रही बात? अब ये यहाँ पे कह रहा है the International Cooperative Alliance revise the cooperative principles for the third time. अब ये कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स की बात कर रहे हैं ना, इसका मतलब ओरिजिनल प्रिंसिपल, और जब इसने थर्ड टाइम कहा इसका मतलब ही है कि he is talking about the original Rochdale principles. ठीक है, मैनचेस्टर कांग्रेस में कब हुआ, तीसरा कब हुआ, this is first, this is second and this is third, तो इसका आंसर इज 1995। ठीक है, तो the answer for this is 1995। अब देखिए यहाँ पे क्या है, 1992 में आईसीसी हुआ था, ठीक है, जिसका मतलब होता है इंटरनेशनल कोऑपरेटिव कांग्रेस, जो ये हर साल मीटिंग करते हैं। ठीक है, बाय the way जो मैंने आपको इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस के बारे में पहले लेक्चर में बताया था ना, वो इसलिए मैंने आपको कुछ डिटेल प्रोवाइड की तब, क्योंकि हमें वहाँ डेफिनेशन का आ, आ रहा था कि this definition is given by ICC in nineteen ICA in 1995, इसीलिए I gave a small definition. जबकि जब हम वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटर पढ़ेंगे या उससे पहले भी अगर पॉसिबल हुआ, मैं डिटेल में इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस के बारे में बताऊंगा, इसके जो सब कमिटीज़ है, बाकी जो इसकी मेन ब्रांच है, इसका वर्किंग कैसे होता है, इसका कॉरपोरेट हेड कौन है, एग्जीक्यूटिव कौन है इसका, वगैरह वगैरह। ठीक है, तो मैं क्या कह रहा था, 1992 में इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस की कांग्रेस हुई in the city of Tokyo. ठीक है, इन्होंने क्या किया, टोक्यो में इन्होंने एक बंदा था जिनका नाम था डॉक्टर ईवान एम फेरसन। ठीक है, doctor Ivan M Pherson, P H E R S O N, ये कैनेडियन थे। इनको इन्होंने कहा जो हमने ऑलरेडी 1966 में कार्वे कमेटी ने हमें रिविजन्स दिया था, आप उसका और एक रिव्यू कीजिए और हमें सबमिट रिपोर्ट कीजिए within two years, that is in the year 1994। ठीक है, तो हुआ क्या, 1992 में कमेटी फॉर्म की गई। ये काम किसको सौंपा गया, एक कैनेडियन को जिनका नाम था डॉक्टर ईवान एम फेरसन। उनको का, क्या कहा गया, उनको कहा गया जो 1996 के कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स है, दैट इज़ सेकंड रिवीजन है, आप उसको और एक बार रिवाइज कीजिए और देखिए क्या बेहतर रहेगा, उसमें कुछ चेंज लाइए। तो उन्होंने 1992 में ये टास्क लिया, 1994 में उसको कंप्लीट किया और 1995 में, इन द ईयर 1995 आईसीसी ने अपनी मीटिंग जो उनकी कांग्रेस हुई मैनचेस्टर में, United Kingdom में ये है जगह, इन प्रिंसिपल्स को, इस रिवीजन को अडॉप्ट किया। यही अभी हमारे पास करंट करंट वर्जन है कोऑपरेटिव अलायंस प्रिंसिपल्स का। समझ आ रही बात? चलिए let's move on to the next page. The ICA, question number 5, the ICA appointed a commission in dash to ascribe how far the principles of the Rochdale as defined by ICA in 1937 are observed today and the reserve reasons for any non-observance. कह रहे हैं कि ICA ने कब अपॉइंट किया कमीशन को रिव्यू करने के लिए 1937 वाले प्रिंसिपल्स को, कब अपॉइंट किया गया? आपको पता है वो जो नया रिवीजन आया था वो आया था 1966 में। अपॉइंटमेंट कब हुआ था? 1964 में। इसके हेड कौन थे? डॉक्टर कार्वे, जो मैंने आपको कहा वो इंडियन थे। तो इनको अपॉइंट किया गया था इन द ईयर 1964, लेकिन मंथ लेके अगर आए तो it is October 1964। Mostly I think this is more important, लेकिन अगर मंथ आया तो इट इज़ अक्टूबर 1964। चलिए moving on, which is considered to be the world's first cooperative society. तो world's first cooperative society the Rochdale pioneers, नहीं, इससे पहले भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बनी है, लेकिन इन्होंने क्या किया रॉचडेल ने, इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन, एक रॉ लॉ, एक प्रिंसिपल बुक बनाया अकॉर्डिंग टू विच इन्होंने कहा हम काम करेंगे। इसमें भी एक चीज़ है, देखिए जब हम हिस्ट्री पढ़ते हैं ना तो ऑथर्स स्टडी करते हैं बैक डेट टाइम्स को, यानी पुराने टाइम्स को, तो वो अपनी एनालिसिस के हिसाब से हिस्ट्री को फ्रेम करते हैं। हिस्ट्री हर जगह सेम नहीं होती है, इसमें ओपिनियंस में डिफरेंस हो सकता है। उसी वजह से रॉचडेल पायनियर्स के कुछ ऑथर्स कंसिडर करते हैं कि इन्होंने 8 प्रिंसिपल्स दिए, लेकिन मेजॉरिटी और पॉपुलर ओपिनियन है इन्होंने 7 ही दिए। ठीक है, जो आठवां है ना उसका वो प्रिंसिपल या वो स्टेटमेंट ये है कि हम अनअडल्ट्रेटेड और प्योर फूड्स भेजेंगे। ठीक है, लेकिन some consider, most of the authors rather they consider ये लास्ट का it is not a principle, it is just a value. तो हम will stick will stick to the popular opinion which says initially हमारे पास सिर्फ 7 ही प्रिंसिपल्स थे। ठीक है, तो ऐसे कुछ और इश्यूज है जो मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़ाया ना, तो उसमें मल्टीपल ओपिनियंस है। तो जो मोस्ट पॉपुलर ओपिनियन है ना, मैं आपको उस पर फोकस करा रहा हूँ। ठीक है, आप you just stick to what I am saying, आप यहाँ वहाँ मत देखिए। जैसे कैश ट्रेडिंग का किसी स्टूडेंट ने पूछा था सर कैश ट्रेडिंग, अभी भी कुछ ऑथर्स कंसिडर करते हैं कि कैश ट्रेडिंग भी प्रिंसिपल है, लेकिन जब मैंने आपको कल पढ़ाया जो आईसीए का लेटेस्ट वर्जन है उन्होंने वो ड्रॉप कर दिया 66 में ही कैश ट्रेडिंग वाला, तो वो कंसिडर किया जाता है कि क्रेडिट पे भी काम किया जा सकता है। लेकिन there are still a minority group of authors who say no, They should work on this, फिर वो कर कैसे रहे हैं अपना काम, लेकिन they should work only in cash trading, जबकि आईसीए भी उसको रिकॉग्नाइज नहीं करता, लेकिन ऑथर्स अपना ओपिनियन दे देते हैं, ठीक है। तो रॉचडेल पाइनियर्स तो इसका आंसर नहीं है। द शोर पॉटर्स सोसाइटी नहीं, ये भी कंसिडर नहीं किया जाता, जबकि ये इससे पहले फेनविक से पहले शोर पॉटर्स ही आया था। तो जो आईसीए खुद कंसिडर करता है जिसको as the world's first cooperative society, वो ये है द फेनविक वीवर्स सोसाइटी। समझ आ रही बात? तो who is considered the father of cooperative movement? Father of cooperative movement बहुत सारे लोगों को इसका दिया जाता है, क्या कहते हैं this, they are considered to be instrumental in the formation और in the spread of cooperative movement, लेकिन कंसिडर किया जाता है रॉबर्ट ओवन को as the father of cooperative movement. हम इसके बारे में सेपरेटली पढ़ेंगे, we have to read about, study about certain other people as well जिन्होंने कॉपरेशन मूवमेंट में या कोऑपरेटिव फॉर्मेशन में काम किया, जिसमें हम आज दो को पढ़ेंगे और रिमेनिंग को विल सी अगर नेक्स्ट लेक्चर में हो पाया ठीक, वरना उसके बाद या तो मैं नेक्स्ट लेक्चर में उन्हीं को लूँगा जो बाकी फिगर्स है, या I will start teaching the types of cooperatives next lecture में, ठीक है। सेकंड इज रॉचडेल पाइनियर्स, ये तो नहीं है। ब्रूनो रॉलेंट्स, ये अभी डायरेक्टर जनरल है आईसीए के, जो चीफ एग्जीक्यूटिव भी होते हैं, ठीक है। नन ऑफ द अबव भी इसका आंसर नहीं है, तो आंसर इज रॉबर्ट ओवन। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है that says which of the following is not a characteristic of cooperative societies? Voluntary association है, सर्विस मोटिव भी है, डेमोक्रेटिक मैनेजमेंट भी है। मैंने कहा मॉडर्न कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ क्रेडिट में भी काम करती है, कैश ट्रेडिंग ना ही इसका प्रिंसिपल है ना ही अब कैरेक्टरिस्टिक है। ये चाहेंगे मोस्टली ये इसी में काम करे, लेकिन ये, अ, इसको कैरेक्टरिस्टिक कंसिडर नहीं किया जाएगा, नीदर अ प्रिंसिपल। अच्छा, question number 9, what percentage of the world's employed population work in cooperatives? कितने परसेंट लोग जो दुनिया में एम्प्लॉयड है काम करते हैं सिर्फ एक्सक्लूसिवली कोऑपरेटिव्स के लिए? 11% नहीं, 12% नहीं, 36% नहीं। इसका answer is none of the above, क्योंकि द परसेंटेज इज 10, ठीक है, 10% इज द करेक्ट आंसर। तो here the answer will be NOTA. Moving on, as per the world cooperative monitor, ये कौन सा वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटर होगा? रीसेंट। समझ आ रही बात? तो अगर आपको क्वेश्चन पेपर में ऐसे आया वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटर या कोई और रिपोर्ट में, उसमें नहीं दिया होगा डेट, मोस्टली दिया होगा in case it is not given they are talking about the previous one, जो लेटेस्ट वर्जन आया होता है। तो लेटेस्ट वर्जन हमारे पास सितंबर 2020 में आया है। तो as per that what is the turnover of the top 300 cooperatives? दुनिया में जो सबसे ज़्यादा, अ, कमाने वाले प्रॉफिटेबल या रेवेन्यू जनरेटिंग कोऑपरेटिव्स है, अगर उन 300 को इकट्ठा उनका रेवेन्यू देखें, उनका टर्नओवर कितना होता है, उनका टर्नओवर है 2146 बिलियन डॉलर्स। इसका डिटेल हम पढ़ेंगे जब हम वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटर का रिव्यू करेंगे। बाय द वे, ये जो 2020 का रिपोर्ट है, टॉप 300 में इंडिया के 3 आते हैं और मोस्ट यूएस के हैं। समझ आ रही बात? चलिए, that is it, will move to the lecture now. तो ये है हमारा आज का लेक्चर। तो again if you want to connect to me, आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी के थ्रू मेरे से कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, आज का लेक्चर जो है it is very important, it is in continuation with that Rochdale system जो हमने ऑलरेडी पढ़ा है, ठीक है। जब वो रॉचडेल सिस्टम वहाँ पे बन रहा था तो साइमल्टेनियसली दुनिया के बाकी हिस्सों में भी कुछ काम हो रहा था, तो आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। जो हम सिस्टम पढ़ेंगे उसका नाम है Raiffeisen System। ये जो लिखा है Raiffeisen System कैसे काम करता था, ठीक है। अब देखिए ये Raiffeisen क्या था, इनका नाम था एफ डब्ल्यू Raiffeisen। ये जर्मनी में रहते थे, ठीक है, ये जर्मनी में रहते थे, ये मेयर थे जर्मनी के, ठीक है। He was born and brought up in Germany and then eventually actually he was from a farmer family. इनके फादर भी फार्मर थे, लेकिन वो भी कुछ टाइम मेयर रहे थे। तो इन्होंने क्या किया, जब ये छोटे ही थे, ये स्कूल वगैरह गए, उसके बाद ही ज्वाइंड मिलिट्री, जर्मन मिलिट्री इन्होंने ज्वाइन की। After a certain amount of time, after serving in the military for some time, German military में का, काम करने के बाद इनको आई का इन्फेक्शन हो गया, ठीक है। ये सारी चीज़ें रेलेवेंट नहीं है, लेकिन अब इससे क्या होता है, इससे थोड़ा इंसान रिदम कैच करता है, तो डायरेक्टली आपको पढ़ा नहीं सकता, तो थोड़ा इसका बैकग्राउंड बता रहा हूँ, इसीलिए मैंने नोट्स में इनको, इन चीज़ों को नहीं डाला है। तो इनको आई का इन्फेक्शन हो गया, जिसकी वजह से he had to leave this his military services. तो he resigned, he quit from the military services. फिर ये वापस आए पब्लिक लाइफ में। Then he started working for the society. उसी असना में क्या हुआ, he became the mayor of various towns in Germany. दो चार जगह ये मेयर रहे। उसके बाद भी मेयरशिप भी इन्होंने छोड़ी क्योंकि इनको टाइफाइड हो गया था। फिर उन्हें एक अपनी कंपनी खोली जहाँ पे सिगार्स विगार्स बेचते थे and so on. Let's see what happens. तो the cooperative movement in Germany and around the world got a big boost due to the initial efforts of Raiffeisen. ठीक, He was a mayor in Germany, जो मैंने आपको कहा, and began to think about the ways and means to rescue the poor people from the Jews who were controlling and regulating the economic activities at the time. ठीक है, तो Jews और Christians में तब बहुत प्रॉब्लम्स होती थी, there were conflicts because of religious reasons, जो हम will discuss some other time क्या मसले हैं इनके बीच में। तो it was the economic system in Germany, it was mostly controlled by Jews, जिसकी वजह से जो क्रिश्चियन फार्मर्स थे, लोअर क्लास लोग थे, तो they were in a bit of trouble from an economic point of view. तो इसने क्या सोचा, इसने सोचा Raiffeisen ने, he was himself a Christian, इसने सोचा मैं जो ये लोअर स्ट्राटा के लोग हैं, ये जो गरीब लोग हैं, इनके लिए कुछ काम करता हूँ। तो इसने क्या किया, इसने सेटअप की a poor people's committee. He was a mayor, उसी दौरान इसने ये सेटअप की। A poor people's committee was set up to make available loans in the form of food for a specified period and get it back after the expiry of the due date. देखिए इसने क्या किया, मैं आपको बताता हूँ। अब इसने वहाँ के लोगों की हालात देखी ना, तो इसने एक एसोसिएशन बनाई, जिसका इसने जो ये यहाँ पे कह रहा है ना पुअर पीपल्स कमेटी, उसी एसोसिएशन का नाम था actually this poor people's committee का पूरा नाम था association for self procurement of breads and fruits. Association for self procurement of breads and fruits, association for self procurement of breads and fruits. Bread मतलब रोटी और फ्रूट्स आपको पता है फल। तो इसने क्या किया, इसने सेटअप किया एक पीपल्स कमेटी, उसमें इसने कहीं से कैपिटल लाया, कुछ लोग इसके अपने दोस्त भी थे, तो ही स्टार्टेड दिस एसोसिएशन। और इसने लोगों को कहा हम क्या करेंगे, इकट्ठे कुछ पूल पैसा करेंगे, फिर गरीबों को रोटी और फ्रूट्स देंगे एज लोन्स। ठीक है, जैसे कोई आया मुझे आज दो रोटियां चाहिए, मैं आपको चुका दूंगा, इसका जो भी होगा the amount you want to pay, जितना इसका दो रोटियों का जो भी प्राइस होगा I will pay you next week. तो ये पहले ही कहना पड़ता था मैं आपको इतने टाइम के बाद। तो ये फिर नोट करके रखते थे एक लॉग बुक में कि suppose Shyam said Shyam took two two this breads and he will pay us back on the fifth of August twenty twenty one suppose. ठीक है, ये रखते थे, लेकिन अगर कोई पे नहीं कर पाता था ना, ये ज़्यादा फोर्स भी नहीं करते थे। ठीक है, ही they use to extend the time, क्योंकि ये स्मॉल स्केल पे था। आ, तो ये इन्होंने और Raiffeisen ने मोस्टली क्या किया है, ये रूरल एरियाज़ में मेयर थे। रूरल एरियाज़ में म्यूनिसिपैलिटीज़ होती है ना, लोकल म्यूनिसिपैलिटीज़ या छोटे छोटे शहर होते हैं, रूरल एरियाज़ में इनने मैक्सिमम काम किया है। तो ऐसा होता था, समझ आ रही बात। तो ये इसने पहली बार किया। तो जो मैंने कहा association for self procurement of breads and fruits, ये आपको वैसे याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन if it is your bad time anything can come, लेकिन I don't think this will come. ठीक है, चलिए आगे। In 1849 the Union in aid of impoverished farmers was organized by Raiffeisen when he was mayor of Flamerfield. The needy farmers were enrolled as members of the union. तो इसने कुछ नहीं किया, इसने एक एड स्टार्ट किया, फार्मर्स को कहा जैसे हम आ, आगे मैं आपको बताता हूँ। इसने क्या किया, कुछ लोगों से पैसे लिए, उनको कहा आप हमें पैसे दीजिए, तो जिस जिसको रिक्वायरमेंट होगी हम उसको वो पैसे दिया करेंगे, ये फार्मर्स को। तब ये कहाँ का मेयर था? ये तब फ्लैमर फील्ड का मेयर था। ना आपको ये फ्लैमर फील्ड याद रखने की ज़रूरत है, neither do you need to remember this date nor this. अब अगर आपके जहन में रहता है it is well and good. इससे क्या होगा, अगर ये कहीं ऑप्शंस में आएगा भी ना तो आप इसको कैंसिल आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा कौन सी चीज़ रिलेटेड है, ठीक है। तो when Raiffeisen became the mayor of header Hedstroff, Hedstroff के जब ये मेयर बने, he started the Hedstroff Beneficent Society. इसको हेड्सट्रॉफ बेनोवेलेंट सोसाइटी भी कहा जाता है, ये भी आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। Which functioned with the aid of money deposited with it by the rich on interest. तो हेड्सट्रॉफ बेनिफिसेंट सोसाइटी इसने Raiffeisen ने तब खोली जब ये हेड्सट्रॉफ का मेयर था। तो इसने कुछ अमीर लोगों से, क्योंकि इनके कंटेक्ट्स अच्छे होते हैं ना मेयर्स के, all rich people know them, तो इसने वहाँ क्या किया, कुछ लोगों, अमीर लोगों से ही कहा कि आप हमें पैसा दीजिए इंटरेस्ट पे, तो हम हेल्प करेंगे गरीबों को। तो कुछ लोग they came forward and they helped him and he started this Hedstroff Beneficent Society. The society worked smoothly but yet he was not satisfied because the poor people depend on the rich people's funds. तो ये नहीं चाहता था, ये चाहता था ऐसा सोसाइटी बने जो पुअर पीपल के अपने ही फंड्स से बने, हम बाहर से डिपेंडेंट ना रहे रिच पे, क्योंकि उनका तो इसमें कुछ फ़ायदा नहीं है, तो वो कभी कह सकते हैं कि we won't pay you any more और we won't pool any money for this because it is not for our. और वो अमीर यूजुअली क्या होते हैं वो तब, क्योंकि ऑलरेडी 1849 है कैपिटल, ये जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन वो तो स्टार्ट हो गया था, तो the rich were in a race to become more richer, तो वो गरीबों की हेल्प नहीं करते, क्योंकि अगर वो गरीबों की हेल्प करते तो मिल्स विल्स में फिर काम कौन करता, अगर सब सेम होंगे तो सड़क कौन साफ़ करेगा, who will work in the mills वगैरह वगैरह, ठीक है। तो द सोसाइटी वर्क स्मूथली, लेकिन ये चाहता था कि अगर गरीबों के अपने पैसे से ही स्टार्ट हो जाए तो वो बेटर रहेगा। This was the reason why he formed the first cooperative society based on the principle of each for all and all for each, ठीक है। ये एक वैल्यू भी कंसिडर किया जाता है आज, each for all and all for each. ये किसने दिया? This value was given by whom? It was given by Raiffeisen, ठीक है। फॉर ईच तो इसने सेटअप की हेड्सट्रॉफ क्रेडिट लोन सोसाइटी। आप देखिए हेड्सट्रॉफ क्रेडिट लोन सोसाइटी में क्या हुआ, इसमें मैक्सिमम जो शेयर्स थे ना या मैक्सिमम कैपिटल जो इसने जमा किया वो फार्मर्स का अपना था। तो क्योंकि इसको अगर कुछ अमाउंट ऑफ ये चाहता था इस सोसाइटी को चलने के लिए वन लाख रुपीज़ चाहिए, फार्मर्स दस दस रुपये दे पाते थे, उसकी वजह से क्या हुआ, बहुत सारे फार्मर्स ने इसको पैसे दिए, लेकिन उनके शेयर छोटे छोटे थे। अगर इसको कुछ ही थॉट कि this amount I need to reach to make the society work, अगर इसको कुछ डेफिसिट हुआ तो इसने वो फिर थोड़ा सा कुछ छोटा सा अमाउंट बाहर कुछ रिच पीपल से भी लिया था, ठीक है, समझ आ रही बात। तो you have to remember this Heads of credit loan society, Raiffeisen society भी उसको कहा जाता है। समझ आ रही है? तो it is one of the first credit unions. Credit unions क्या होते हैं? क्रेडिट यूनियंस यही होते हैं, लोग अपने ही पैसे निकालते हैं, फिर अगर उन्हीं में से किसी मेंबर को चाहिए होगा पैसा या उसी स्ट्रेटा के, अगर वो नॉन मेंबर भी होगा ये उसको भी दे सकते हैं, मैं जनरल आज का कह रहा हूँ, तो उसको भी पैसा दे सकते हैं, लेकिन मोस्टली ये हेल्प करते हैं अपने ही मेंबर्स को। It works in the same structure as that जो हमारे पास मोहल्ले में कमिटीज़ होती है ना, जो फ्यूनरल्स विनरल्स ऑर्गेनाइज करते हैं, समझ आ रही बात? तो हर किसी को जैसे पाँच पाँच सौ रुपये महीने को निकालने होंगे, तो इवेंचुअली अगर किसी का फ्यूनरल करना होगा, दफनाना होगा, जो भी कफन दफन करना होगा, तो फिर वो कमेटी से पैसा निकलता। It was working on that thing. लेकिन इसमें और मोहल्ला कमेटी में ये डिफरेंस है, उन लोगों को पैसा यूज़ करके फिर कुछ अमाउंट ऑफ टाइम के बाद वापस भी देना पड़ता था। ठीक है, अब देखिए यहाँ से एक क्वेश्चन पेपर के कुछ क्वेश्चंस है, देखते हैं, let's see whether we can do it और नॉट। देखिए अगर मैं आपको क्वेश्चन पेपर है मेरे पास, I have a question paper, जो मैंने एग्जाम दिया था उसका क्वेश्चन पेपर नहीं है ये, ये किसी और पब्लिक सर्विस कमीशन का है ये। आ, आ, तो उस क्वेश्चन पेपर में कुछ क्वेश्चंस आए हैं। अगर मैं आपको वो क्वेश्चन पेपर जस्ट अभी दिखाऊँ ना, you people will lose your confidence and you will fall flat on your face. समझ आ रही है? तो उससे आपको मोटिवेशन नहीं मिलेगा, उससे आप कमज़ोर ही हो जाएंगे। You give me some time, पहले हम कुछ पढ़ेंगे, उसके बाद will start showing you the papers and all. ठीक है, तो एक क्वेश्चन आया है, question number 65, cooperative movement was create was the creation of the wrong effects of socialism. नहीं, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, हाँ ये हमने ऑलरेडी किया हुआ है। एग्रीकल्चरल पॉलिसी और वेज पॉलिसी भी नहीं है। तो cooperative movement was the creation of the wrong effects of, तो answer is the industrial revolution. ठीक है, moving on, credit cooperative societies had its origin in credit. Credit का ये कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का नहीं कह रहा है। अगर ये कहे cooperative societies had their origin in, उसका आंसर होगा स्कॉटलैंड। ओरिजिन कह रहा है, तब आंसर क्या होगा? कोऑपरेटिव सोसाइटी कहाँ से ओरिजिनेट हुई, जो हमारे पास डॉक्यूमेंटेड एविडेंस है, उसका आंसर है स्कॉटलैंड। ठीक है, अगर कहेगा मॉडर्न कोऑपरेटिव सोसाइटी के ओरिजिन्स कहाँ थे, फिर उसका आंसर हो जाएगा इंग्लैंड। क्या हो जाएगा? इंग्लैंड। लेकिन ये कह रहा है credit cooperative societies. Credit cooperative societies वो सोसाइटीज़ है जो लोगों को पैसा देती है कुछ टाइम के लिए, they work like commercial banks. ठीक है, तो लेकिन यहाँ पे इंटरेस्ट रेट्स वगैरह कम हो जाते हैं। ठीक है, अगर जो कमर्शियल बैंक्स होते हैं उनके स्ट्रक्चर्स आपको अगर पता होगा, कमर्शियल बैंक्स छोड़िए, इस टाइप्स क्या होते हैं थे, लोग जो बाकी गरीबों को पैसा दिया करते थे ना, उनके लिए एक खास टर्म यूज़ किया जाता था, उनको कहा जाता था लोन शार्क्स।
ठीक है, क्या कहा जाता था उन लोगों को? लोन शार्क्स। ये जो लोन शार्क्स, ये वही लोग हैं जो हमने मूवीज़ में देखे ना, लाला लाला रखता था गिरवी वो पैसे वैसे या कुछ ज़मीन पकड़ता था, फिर वो खा ही जाता था। और इसके पास ऐसा सिस्टम होता था गुंडे वुंडे, या अगर कोई पे नहीं कर पाया तो वो ज़बरदस्ती by way of coercion, by way of force वो वो प्रॉपर्टी पे सील कर देता था या जो भी। तो उनको लोन शार्क्स कहा जाता था। ये जो Raiffeisen है ना, इसने कॉप ये क्रेडिट सोसाइटी अपनी इसीलिए एस्टेब्लिश की ताकि लोग इन लोन शार्क से बच पाए। तो इसने थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी भी दी, तो ये फोर्स वोर्स नहीं करता था। ठीक है, वो हम आगे देखते हैं। तो पहला क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी का ओरिजिन क्या है? क्रेडिट कोऑपरेटिव, जहाँ पे पैसा दिया जाता है। कोऑपरेटिव फॉर्मेशन इसलिए बनाया गया ताकि हम ये सामान ना भेजें, लेकिन पैसा दे लोगों को फॉर their own use. तो वो कहाँ स्टार्ट हुआ था? जर्मनी में, यही Raiffeisen। ठीक है, दूसरा बंदा भी साइमल्टेनियसली काम कर रहा था इनके साथ, उसके बारे में भी मैं बताऊंगा। ठीक है, ये तो हो गया ये। The third question is dash was considered as the first cooperative of Raiffeisen tradition. Raiffeisen tradition का फर्स्ट कोऑपरेशन कौन सा कंसिडर किया? कोऑपरेशन मैं कह रहा हूँ, समझ आ रही है, जहाँ पे लोगों के अपने पैसे ही मैक्सिमम होते हैं। इसने दो तीन ऑर्गेनाइजेशंस का कोशिश किया, तो first is People's Bank, it is not. Second is Hetzendorf loan society, ये है इसका आंसर, ये जो हमने जस्ट अभी पढ़ा यहाँ पर, ये क्रेडिट और लोन सोसाइटी। तो जब कहाँ पे ये बना, इसने दो तीन जगह जब ये मेयर था वहाँ पे भी सोसाइटीज़ खोली थी जो हमने ऊपर पढ़ा। लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हमें याद रखना है वो हमें सिर्फ यही याद रखना है, हेट्सडॉर्फ क्रेडिट और लोन सोसाइटी। तो Raiffeisen ट्रेडिशन, Raiffeisen सिस्टम पे जो पहला सोसाइटी या क्रेडिट यूनियन काम किया उसका नाम ही था हेट्सडॉर्फ लोन सोसाइटी। अब Raiffeisen इतना मशहूर है, he is considered so important a figure in this credit system कि इसके नाम पर वर्ल्ड ओवर बहुत सारे कोऑपरेटिव बैंक्स और बिजनेस इंस्टीट्यूशन सेटअप किए गए हैं। ठीक है, वो इसके अपने नहीं हैं, बाकी लोगों ने इन हिज ऑनर वो सेटअप किए हुए हैं। समझ आ रही है? और साथ ही साथ चलिए वो मैं आपको लास्ट में I will tell you about that at the end of the lecture. ठीक है, उसके बाद क्या रहा, यूनियन वाज फॉर्म्ड, यानी यही union on this line, and in 1877 grand union of rural cooperative societies was set up. At the initial stage he had to face a lot because of suspicion from illiterate masses. यहाँ पे देखो वही चीज़ें जो तब हो रही थी आज भी हो रही है। जैसे अगर कोई अच्छा काम करना चाहता है ना तो उस पर लगाए जाते हैं कि नहीं इसका तो कुछ फ़ायदा ही है। ठीक है, कोई आपको प्रोवाइड कर रहा है from a best source notes, तो somebody was uh, saying somewhere on the social media he is getting revenue, इसका इसको कुछ प्रॉफिट वगैरह मिलता है, जो भी whatever, you should not judgmental इंसान नहीं होना चाहिए। You should directly see what is being served on the plate. अगर आपको कोई फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर रहा है you should appreciate that. आप इसमें मत सोचा कीजिए फिर ये this is negativism, this is pessimism, कि आप सोचते हैं पता नहीं कुछ है, कुछ ना कुछ तो हो रहा है। चलिए वही चीज़ें हो रही थी। और रिच ज्यूज़ नहीं चाहते थे यही लाला टाइप ज्यूज जो थे ना, लोन शार्क्स, जो इनको पैसे वैसे देते थे फिर हाई इंटरेस्ट पे, ये भी नहीं चाहते थे कि किसी का इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट हो जाए। The area of operation of Raiffeisen covered a village or group of village and covered rural people, ठीक है। तो अगर कहीं पे क्वेश्चन आता है कि हु स्टार्टेड रूरल, यानी गाँव में क्रेडिट यूनियंस किसने स्टार्ट की या इसका कॉन्सेप्ट किसने दिया, तो उसका नाम है Raiffeisen, रूरल वाले का, ठीक है, आपको याद रखना है। चलिए मूविंग ऑन। अब देखिए मेन एम्स क्या थी इन सोसाइटीज़, ये जो Raiffeisen ने सोसाइटीज सेटअप की, स्पेशली the heads of society, उनके जो मेन मोटिव्स थे, मेन एम्स थे, वो क्या थे? फर्स्ट था to raise the standard of living of its members, वो पता है इनको पैसे अच्छे से मिले, इनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, ये खुश रहे वगैरह। To provide loan to its members, वो पता है। To provide consumer goods, last में इन्होंने स्टार्ट किया था। इनिशियली ये काम करते थे, ये अब क्योंकि सारी सोसाइटीज़ का कह रहा है तो इसने he has included this as well. जो क्रेडिट यूनियंस जो इसने सेटअप किए थे वो मेजरली ऑपरेशन करते थे क्या, क्रेडिट देना और कैपिटल देना, लेकिन ना स्मॉल पार्ट इसका काम करता था प्रोवाइड वो वाला काम जो इसने पहले स्टार्ट किया था ना, ब्रेड वेड फ्रूट्स वूट देना, कंज्यूमर गुड्स, खाने वाने की चीज़ें, तो थोड़ा सा they use to invest like five percent into that, ठीक है, limited amount. To develop the spirit of thrift among members, thrift का मतलब है uh, ऐसे नहीं अयाशी करेंगे आप पैसे, तो थोड़ा सोच समझ के, that is you have to, he use to inculcate the spirit of thrift. कहने का मतलब ये कि आप पैसे को वेस्ट मत कीजिए, ठीक है। To educate the members on cooperation, तो कॉपरेशन के क्या फ़ायदे हैं तो वो तो उन्हीं को पता चलेगा जिनको कॉपरेशन की ज़रूरत है, ठीक है। तो लोअर फार्मर्स को समझाता था कॉपरेशन क्या है, तो ये वाला तो आज प्रिंसिपल भी है आईसी के रूल्स में। तो sixth is to raise the moral standard of the people. तो हमें पता है जब हम अच्छे लोगों के साथ चलते हैं तो we also become good, जो हमने ऑलरेडी फर्स्ट लेक्चर में पढ़ा हुआ है। <clears throat> ये जब आपका बेस बन जाएगा ना इन लेक्चर्स का, तो some of the students were asking me why haven't you introduced the concept of benefits and the need for cooperatives. When we go through all this history and all ना, including the types of cooperatives, तो आप तब आपको बेनिफिट्स और ये नीड आपको तब समझ आएगी। अगर वो मैं अभी इंट्रोड्यूस करता, वरना बुक्स वुक्स में वो पहले ही इंट्रोड्यूस किया गया है before history. I could have done the same, लेकिन I did not do it, क्योंकि मैं चाहता हूँ फिर आप अपने दिमाग से आसानी से समझ पाए। जैसे मैंने अभी ये पॉइंट नंबर सिक्स कहा आपको, to raise moral standard of the people, हमने ये ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है ना, तो you are able to understand इसका मतलब क्या है, तो हमें इस पर बार बार जाने की ज़रूरत नहीं है, because you have the concept already, ठीक है। <clears throat> तो ये फिर कह रहा है the working capital of the society was secured through three sources, deposits, loan and issue of shares, ठीक है। <clears throat> इन तीन तरीके से ये हमें याद रखने की ज़रूरत नहीं है।
In 1889 the cooperative law was passed Germany में। फिर जब कोऑपरेटिव सोसाइटी स्टार्टेड फ्लरिशिंग ना, बहुत सारी कोऑपरेटिव सोसाइटी सेटअप हुई जर्मनी में, फिर वहाँ पे लॉ भी एक पास किया गया। Passed under its provisions all societies must maintain minimum amount of share capital. तो उनको कहा गया, जैसे आज के भी एक्ट से वो कहते हैं आपके पास इतना वगैरह कैपिटल होना चाहिए। And this forced the Raiffeisen societies to issue shares to their members, ठीक है। तो इनने मेंबर्स को शेयर इशू करना स्टार्ट कर दिया। The value per share was low and the members were allowed to pay for the share amount on instalment basis. तो अगर किसी को शेयर कहा भी, चलिए आप हमारा ये शेयर खरीदिए, one percent of the total shares आप खरीदे, तो वो कहता था वन परसेंट के लिए मेरे पैसे नहीं है, अभी अवेलेबल नहीं है मेरे पास उतना पैसा नहीं। तो ये कहते थे कोई बात नहीं, आप शेयर लेके रखिए, हमें इंस्टॉलमेंट्स में फिर दीजिए, ठीक है। <clears throat> फिर the administration of the society was carried out by the board of directors, जो आज भी होता है। In addition to that there was a three member council to supervise the affairs. The main function of these societies was to provide loans, main function जो मैंने इससे पहले भी कहा था, main function, and also financial assistance for property transfers. The entire profit was transferred to reserve fund and endowment, endowment fund. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये जो Raiffeisen सोसाइटी इसने एस्टेब्लिश की, हेड्स ऑफ सोसाइटी, इसमें क्या करते थे, ये प्रॉफिट्स को डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते थे, समझ, क्योंकि स्ट्रीमलाइन नहीं हुई थी ना तब चीज़ें, आज अलग हिसाब किताब है। और इनको पता भी नहीं था वर्ल्ड में बाकी इंग्लैंड इंग्लैंड में भी काम हो रहा है, समझ आ रहे, क्योंकि ये सेम टाइम पे उसी टाइम पे इन्होंने भी काम स्टार्ट करना किया है जब रॉचडेल ने दो चार पाँच साल के बाद ही 1849 में, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, और उनको चाहिए भी नहीं था क्योंकि वो एज फुल वर्किंग मेंबर्स काम नहीं करते थे। वो कभी कभी अगर आपको लोन अपने बंदों को देना होगा तो you have to open the office maybe once a week. जैसे मोहल्ला कमेटीज़ में क्या करते हैं, वो शाम को सात बजे के बाद खोलते हैं, ठीक है। अगर किसी को कुछ बात करनी या एनी बडी नीड्स एनी हेल्प, दिन में वो अपना काम करते हैं, लाइक that. तो जो प्रॉफिट्स आते थे, इनने अपना एक फंड बनाया, सारे प्रॉफिट्स इसी में डाला करते थे। The basic objective was to improve the condition of the members materially and morally, यानी इनको पैसे के हिसाब से भी एलिवेट किया जाए, ऊपर उठाया जाए, ठीक है, और इनका मॉरल अपलिफ्टमेंट भी हो, ठीक। अब देखिए मेन फीचर्स क्या है, ये आपको याद रखने हैं, बाकी तो मैं पीछे कह रहा था ये नहीं चाहिए वो नहीं चाहिए, लेकिन this is what you need to remember. ये दस ग्यारह चीज़ें आपको याद रखनी है, ये मेजर फीचर्स है, इससे एक्स्ट्रा भी थे मगर these are enough. तो क्वेश्चन आ सकता है which of the following is a feature of the Raiffeisen system, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तो पहला फीचर है स्मॉलर शेयर। मैंने कहा ये बहुत सारे फार्मर्स थे इन हंड्रेड्स, ठीक है, तो सबका शेयर छोटा छोटा होता था, क्योंकि ये चाहता था कि Raiffeisen चाहता था कि जो हमारी जो मैंने क्रेडिट सोसाइटी बने ये सेल्फ सफिशेंट बने, ये उन्हीं लोगों के पैसों से बने जिनको इसकी ज़रूरत है, रिच का इसमें इन्वेस्टमेंट ना हो, ठीक है। लेकिन इसको लेना पड़ा क्योंकि सफाइस नहीं होता था, डेफिसिट रहता था। लिमिटेड एरिया ऑफ ऑपरेशन, इसका ऑपरेशन बहुत लिमिटेड होता था to a very limited village और अ टेरिटरी, क्योंकि मैंने आपको कहा है ये सेटअप भी हुई है गाँव में ही, विलेज में, इसीलिए तो इनको कहा जाता है रूरल क्रेडिट यूनियंस। किसने सेटअप की बाय द वे? Raiffeisen ने, rural, first rural credit union. <clears throat> ठीक है, अनलिमिटेड लाइबिलिटी, लेकिन लाइबिलिटी इनमें अनलिमिटेड थी, ये मैं समझाऊंगा आपको। ठीक है, strict and careful selection of members, ये हर किसी को नहीं, इनिशियली ये सबको दिया जाता था, लेकिन फिर इसने थोड़ा सा किया कि नहीं स्ट्रिक्टली। आप देखिए क्रेडिट फॉर लॉन्गर पीरियड, जो मैंने आपको पहले भी कहा, ये प्रेशराइज नहीं करता था, अगर किसी के पास पैसे नहीं होते थे ये थोड़ा पुश कर देता था। स्ट्रिक्ट सुपरविजन और यूटिलाइजेशन ऑफ लोन्स, तो अगर कोई लोन लेता था, ये अपने जो इनके अपने मेंबर्स होते थे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के, या जो भी इन्होंने मैनेजमेंट बनाया होता था वो ऑनरेरी होता था, उनको पैसे वैसे तो बेचारों को नहीं मिलते थे, वो फ्री में काम करते थे। तो उनको वो नज़र रखते थे कि अगर किसी बंदे ने कहा है एप्लीकेशन में कि मुझे इस चीज़ के लिए लोन चाहिए, तो वो नज़र रखते थे कि वो उसी चीज़ के लिए यूज़ हो रहा है या नहीं। Seventh is dividend was not distributed, ये मैंने आपको कहा इनने एक फंड बनाया था, ये सारा प्रॉफिट उसी में डाल देते थे, ये आपस में पैसा डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते थे क्योंकि इनको वैसे काम भी नहीं करना पड़ता था, ये एक ही जगह रहते थे, कभी हफ्ते में एक दो बार खोला तो जिस जिसको चाहिए था उसको पता होता था ये सैटरडे संडे या any other day of the week खोलते हैं, एक डेढ़ घंटा बैठते हैं, दैट इज़ इट। तो elected but honorary management, elect करते थे मैनेजमेंट को, वही by the principle of one person one vote elect करते थे मैनेजमेंट को, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का सेटअप करते थे, प्रेसिडेंट वगैरह बनाते थे, लेकिन साथ ही साथ क्या होता था, वो ऑनररी होती थी, यानी उनको पैसे वैसे नहीं मिलते थे, ठीक है, और इनके पास उतने बेचारों के पास रिसोर्सेज भी नहीं थे, समझ आ रही बात। मॉरल डेवलपमेंट वाज केयर्ड, तो वही सबका मॉरल अपलिफ्टमेंट हो, ऐसा ही नहीं हर कोई पैसे लेके चला जाए। Deposits collected for members and non members, तो जो भी मैंने कहा डिपॉजिट्स नॉन मेंबर्स भी कर पाते थे, क्योंकि इसके पास जो इसने अपनी जगह गोल्स रखे थे, मैंने कहा आपको कि अगर ये चाहता था मुझे एक लाख रुपए होना चाहिए सोसाइटी को चलाने के लिए, जब इसने फार्मर्स को या लोअर पुअर पीपल को शेयर्स अलॉट करना स्टार्ट किया, he was able to manage just suppose sixty thousand, तो फोर्टी थाउजेंड इसको बाहर से भी जमा ये क्या कहते हैं स्टार्ट लेना पड़ा, ठीक है, उनको फिर थोड़ा सा इंटरेस्ट भी देना पड़ता था, ठीक है, और वो सोनली इसीलिए देते थे, ये नहीं कि interest, because they trusted him, because he was a very well known and popular personality ना, मेयर रहा था, ठीक है। Final authority was vested with the general body, जो भी जनरल बॉडी इन्होंने बनाई थी, फाइनल जो भी डिसीजन मेकिंग थी वो वही कर पाते थे, ठीक है। और साथ लास्ट का ये है permanent and indivisible reserve fund, ये मैंने आपको कहा permanent and indivisible reserve fund का यही मतलब है कि उसका डिवीजन नहीं होगा, जो भी प्रॉफिट जाएगा वो फंड में ही जाएगा, किसी को कुछ नहीं मिलेगा। मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ भूल गया कहना, ये अनलिमिटेड लाइबिलिटी मैंने कहा था लास्ट में कहूँगा। देखिए यहाँ पे लाइबिलिटी थी अनलिमिटेड, जबकि आज के कोऑपरेटिव्स में लाइबिलिटी है लिमिटेड, ठीक है। देखो लाइबिलिटी अनलिमिटेड का क्या लिमिटेड का मतलब क्या होता है? लिमिटेड मतलब का होता है कि अगर आपने किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी को पाँच हज़ार रुपये दिए, कितने, यू क्यू एनी आप मेंबर है, आपने पाँच हज़ार रुपये दिए, तो अगर उनका नुकसान होगा ना, आपको मैक्सिमम लॉस हो सकता है पाँच हज़ार का, इससे ज़्यादा नहीं। इसको कहा जाता है लिमिटेड लाइबिलिटी। आपको पता है मेरा लॉस कितना हो सकता है। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल दूंगा एंड यू विल अंडरस्टैंड कि अनलिमिटेड लाइबिलिटी का क्या मतलब होता है। देखिए, देखिए होता क्या है, आप तीन दोस्त हैं, एक थ्री फ्रेंड्स, वन, चलिए ए रखते हैं इसका नाम, this is B, this is C. समझ आ रही बात? इसके पास फाइव रुपीज़ है, इसके पास हंड्रेड रुपीज़ है और इसके पास टू हंड्रेड रुपीज़ है। समझ आ रही है? तो इन्होंने क्या किया, दे थॉट कि हम कहीं पे पिकनिक पे घूमने जाएंगे। ये गए घूमने, तो ए ने कन्विंस किया बी और सी को, ए ने कन्विंस किया, ए ने ही कहा बी और सी को कि आप हम मेरे साथ घूमने आइए। तो अब इनके पास, बी के पास सौ रुपये है, सी के पास टू हंड्रेड रुपीज़ है, ए के पास पाँच सौ रुपये है। तो सी जो है ना, सी सपोज सी के दो सौ रुपये इसके वॉलेट में थे और ये वॉलेट खो गया, समझ आ रही है? तो ये क्या करता है, ये कहता है ए को, कहता है भैया आप ही ने मुझे कहा ना मेरे साथ आने के लिए, तो आप ही को ये पैसे देने पड़ेंगे। चलो अच्छे तरीके से ही कहता है, फोर्स नहीं करता है, थोड़ा सा कहता है प्लीज़ यार देखो मैंने, मैं आप ही के लिए आया, अब मेरे को पैसे खो गए, अब तो घर में मुझे मार पड़ेगी, तो आप कुछ कीजिए, you will have to pay it. चलो whether it is out of an obligation या रेस्पेक्ट, ये कहता है, ये फंस जाता है ये बेचारा, इसको ज़्यादा इनको पे करना पड़ता है, ठीक है, इसको दो सौ रुपये कहीं से लेके इसको देने पड़ते हैं। लेकिन एक्चुअली अगर रूल के हिसाब से देखिए इसकी लाइबिलिटी होनी चाहिए यही पाँच रुपये। अगर इसको नुकसान मैक्सिमम होता, इसको होना चाहिए था पाँच रुपये, लेकिन इसको नुकसान कितना हुआ, दो सौ रुपये का, ठीक है। इसको कहा जाता है अनलिमिटेड लाइबिलिटी। या ऐसे भी समझ सकते हैं, ए बी सी गए कहीं घूमने, बी की कार है, ठीक है, बी की क्या है कार, कार कहीं इसने ठोक दी, उसका एक्सीडेंट हो गया, कार में लगे दस हज़ार रुपये, इसके पास अपने जेब में पाँच सौ ही रुपये थे, लेकिन ये बेचारा ए फंस गया, इसको ये दस हज़ार का कुछ पोर्शन निकालना पड़ेगा, ठीक है, इसको कहा जाता है अनलिमिटेड लाइबिलिटी। अब मैं उस कॉन्टेक्स्ट में आपको बताऊंगा ये क्या होता है। तो मैं हो आई होप कि आप समझे होंगे अनलिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब क्या होता है। यानी जितना आप आ, आ, ने शेयर निकाला या कैपिटल पूल किया ना, जिम्मेदारी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उस पैसे से कहीं ज़्यादा होती है। देखो यहाँ क्या होता है, अनलिमिटेड लाइबिलिटी में क्या होता था, Raiffeisen के सिस्टम में ये कुछ अमाउंट ऑफ पैसा जो मैंने कहा, अगर इसके पास वन लाख रुपीज़ चाहिए होता था तो सिक्सटी थाउजेंड तो फार्मर्स से लेता था या गरीबों से, फोर्टी थाउजेंड ये रिच पीपल से भी लेता था जो इसको जानते थे। अब अगर इसने ये वन लाख रुपीज़ किसी को लोन पे दिया और उसने पे नहीं किया, अब एक फार्मर है इसमें से, इस सिक्सटी थाउजेंड में से जिसने पाँच हज़ार पूल किए हैं। तो जब एक लाख का लोन पे नहीं हुआ ना, वो बेचारा फंस जाता है, ही हैज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी कि उसका लॉस यहाँ से हो जाता है। यानी ये फोर्टी थाउजेंड में से कुछ अमाउंट जो लॉस हुआ ना, पहले तो उसका ये सिक्सटी थाउजेंड में से जो उसके पाँच हज़ार थे वो तो डूब ही गए, लेकिन फोर्टी थाउजेंड को की भरपाई करने के लिए भी उसको पैसे देने पड़ेंगे। जब ये रिच लोगों को वापस देने हैं ना पैसे, ये आएंगे कहाँ से, ये तो डूब गया सारा पैसा, तो ये इन्हीं को देना पड़ता है जो इसके एक्चुअल मेंबर्स हैं जिन्होंने ये साठ हज़ार निकाले थे। तो लाइबिलिटी बढ़ गई ना, लिमिटेड तो नहीं है कि जितना मैंने पैसा पूल किया उतना ही, उतने की ही जिम्मेदारी है मुझे। हिज रिस्पॉन्सिबिलिटी और liability is more than what he has pooled for. ठीक है, चलिए मूविंग ऑन। <clears throat> ये तो हो गया ये। अब देखिए साइमल्टेनियसली क्या हुआ, जर्मनी में ही एक जगह थी जिसका नाम था डेलिस। क्या नाम था? डेलिस। डेलिस में थे एक जज, उनका नाम है ये <clears throat> हेर फ्रांस शेल्स डेलिस। ठीक है, 1880, 1808 से 1883 तक शेल्स डेल्स इसको कहा जाता है। ठीक है, शेल्स डेल्स छोटा सा नाम है इसका। He was a judge by profession in his native town of Delitzsch. He attempted to relieve the sufferings of the poor. Same जैसे Raiffeisen ने किया ना। In 1849 he started a friendly society for relief sickness. एक सोसाइटी इसने बनाई, जैसे उसने भी बनाई थी वो ब्रेड एंड फ्रूट्स वाली society. He also distributed bread among the poor. देखो सेम ही काम कर रहा है with the help of charitable organization. In the same year he started the first friendly society of shoemakers with a view to benefit members out of bulk purchase of raw material. वही है जैसे वो हेल्प करना चाहता था, इसने भी कुछ एक कपल ऑफ सोसाइटीज़ का, अ, जो भी है एस्टेब्लिशमेंट करने की कोशिश की। हमें ये ज़्यादा रखने, याद रखने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप याद रखना चाहते हैं ना, सिर्फ ये वर्ड फ्रेंडली रखिए याद, क्योंकि ये अपनी सोसाइटीज़ को ये, अ, this word he use to assign to the names of his societies. ठीक है, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है इसमें। इन 1859, अब अगर आप देखेंगे ना 1859 में वहाँ से भी काम हुआ था Raiffeisen की तरफ से भी। The first credit association was found with the funds contributed by the rich. अब देखो ये वही हो रहा है जैसे वहाँ हो रहा है ना, रिच ही पैसा स्टार्ट में दे रहे हैं, फिर वो पसंद नहीं करता रिच ने, फिर उसने कहा मैं पुअर ही पैसे देने चाहिए, उन्हीं की कॉपरेशन होनी चाहिए। In 1852, Schulze formed another society on cooperative lines. A number of cooperative banks were formed on the principle of cooperation. The area of operation of Schulze Bank was not restricted to a particular place, but extended to a larger area. उसके और इसमें डिफरेंस है। स्टार्ट तो ओरिजिन्स तो दोनों के सेम ही है। ये चाहता था रिच से पैसे ना मिले, मुझे गरीबों से ही पैसे मिले, या उस लेवल ऑफ पीपल से मुझे पैसा मिले, अ, अपनी सोसाइटी के लिए। <clears throat> आ, अपनी सोसाइटी के लिए मुझे उन्हीं लोगों से पैसा मिले जिनकी, जिनको इस पैसे की फिर रिक्वायरमेंट भी हो। तो ये भी वैसे ही सोचता था, लेकिन इसका area of operation was more than that of the Raiffeisen system, और इसको पता भी नहीं था वहाँ से Raiffeisen भी काम कर रहा है, ठीक है। अब देखिए मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, जैसे उसमें कुछ मेन एम्स थे तो इसमें भी कुछ मेन ऑब्जेक्टिव्स है। To cater to the credit requirements of traders, artisans and middle class people residing in urban areas. देखो ये पहला डिफरेंस है। ये भी चाहता था लोन्स मिले किन किन को, ट्रेडर्स को लोन्स मिले, आर्टिजन्स को लोन्स मिले जो हैंडीक्राफ्ट्स वगैरह जो किसी आर्ट में काम करते हैं, और मिडिल क्लास लोगों को, लेकिन कहाँ पे, अर्बन एरियाज़ में, ठीक है। इन अदर वे अगर मैं आपको कहूँ ना, क्रक्स में ये है अर्बन क्रेडिट यूनियंस की जो फॉर्मेशन है ना वो Schulze ने स्टार्ट की, अर्बन यानी शहरों में अर्बन क्रेडिट यूनियंस का फॉर्मेशन Schulze ने किया, रूरल क्रेडिट यूनियंस का फॉर्मेशन Raiffeisen ने किया। समझ आ रही है? तो अर्बन एरियाज में। Second point, to run the bank as a business organisation, the funds of the society, उसके ऑपोजिट में ये काम करता था, वो मैं आपको नीचे बताऊंगा। To run the bank as a business organisation, the funds of the society were raised by way of share capital, deposits and loans. The value of share was, ये कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। तो वो वहाँ से फंड्स कैसे कैसे करता था, सेम वैसे ही उन्हीं तीन तरीकों से ये भी जनरेट करता था फंड्स अपनी क्रेडिट यूनियन के लिए। तो ये लिखा है कुछ चीज़ें कैसे अरेंज वरेंज हो जाते हैं। हाँ, this there is this one important thing, नहीं ये पढ़ते हैं हम। The day to day affairs were controlled by the council of supervisors and a board of management. वही वैसे ही उसने भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बनाए थे, तो इसने भी कुछ काउंसिल ऑफ सुपरवाइजर्स और बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट बना दिया ताकि ये they will overlook the functioning. तो auditing was done by the inspectors of Schulze-Delitzsch union. The Schulze banks provided, ये बैंक्स कह रहा है, इसका मतलब इसने एक ही जगह नहीं बनाया था, क्योंकि ऊपर भी इसने कहा ना इसका एरिया ऑफ ऑपरेशन बहुत था, तो एक ही बैंक या एक ही क्रेडिट यूनियन केटर नहीं कर पाता लार्जर एरिया को, तो ही सेटअप मल्टीपल ये बैंक्स और credit unions. The Schulze banks provided credit facilities to their members in two ways, एक तो loan and by discounting the bills of exchange. ठीक है, दो तरीकों से ये क्या कहते हैं <clears throat> credit facilities, यानी लोगों को पैसा ये दो तरीके से देते थे। एक तो लोन्स पे, लोन क्या होता है, सीधे आप कुछ अमाउंट आप कहे कि मुझे इस चीज़ के लिए पैसा चाहिए, मॉर्टगेज ले या ना ले, देख सकते हैं कितने अमाउंट का आपको लेना है। अगर कम लोन लेना होगा तो ये कुछ भी मॉर्टगेज नहीं लेते थे, ठीक है। मॉर्टगेज के लिए एक वर्ड है, अभी मुझे वो याद नहीं आ रहा है, that is जो भी मॉर्टगेज ही, ठीक है, जो आप गिरवी रखते हैं चीज़ें। And by discounting the bills of exchange. Bills of exchange समझिए, डिस्काउंट कैसे किया जाता है बिल्स ऑफ एक्सचेंज को, उसका मतलब क्या होता है। देखिए ए और बी ये दो लोग हैं, ठीक है, ए ने बी से कुछ सामान खरीदा, ए ने बी से कुछ सामान खरीदा, ठीक है, लेकिन ए के पास अभी पैसा नहीं है, तो इसने इस, इसको एक डॉक्यूमेंट दिया, चेक जैसा, जैसे आज चेक होता है वो डॉक्यूमेंट दिया। तो इसने उस डॉक्यूमेंट पे इसको लिखा कि आप मुझसे मिलिए दस दिन के बाद या सौ दिन के बाद, आप ये कागज़ मेरे पास लेके आइए, मैं आपको इसका पे कर दूंगा। या ज़रूरी नहीं है मेरे पास लेके आइए, ये इसको कह सकता है कि ये कागज़ आप किसी और के पास भी लेके जाइए, किसी और बैंक में या एनीवेयर। जैसे आप चेक किसी को देते हैं फिर उसको आपके पास तो नहीं आना होता है, तो he will go to the bank and encash it, इसका कैश निकालेगा चेक के बदले, ठीक है। तो इसने ए ने इसको क्या कहा, मैं ए ने ख़रीदा कुछ चीज़, लेकिन बी को क्या दिया, ये बिल ऑफ एक्सचेंज, चेक जैसी कोई चीज़। अब बी को पैसे चाहिए, सौ रुपये के इसके पास बिल ऑफ एक्सचेंज है, चेक है इसके पास कितने पैसों की, आ, नहीं चेक है सौ रुपये की, लेकिन ये अभी कैश कर सकता है इसको सौ दिन के बाद। अब he need some money right now, लेकिन ही कैन नॉट वेट, अभी इस चेक को कैश करने में अस्सी दिन रिमेनिंग है। तो ये बी क्या करता है, ये बी जाता है शेल्स बैंक के पास, शेल्स बैंक को कहता है मेरे पास सौ रुपये का बिल ऑफ एक्सचेंज है, चेक है, तो आप ये रख लीजिए, मुझे इसके बदले डिस्काउंट करके मुझे कुछ पैसा दीजिए। तो ये शेल्स बैंक वाले इसको क्या कहते हैं, कहते हैं हमारे रूल के हिसाब से आप सौ रुपये जब हमें बिल ऑफ एक्सचेंज या चेक देंगे, हम आपको एट्टी रुपीज़ देंगे और ट्वेंटी हम खुद को कमीशन रखेंगे, यानी डिस्काउंट कितना हुआ ट्वेंटी रुपीज़ का। तो बैंक वाले तो वेट कर सकते हैं, तो ये सौ दिन के बाद जितने दिन के भी बाद भी जाना होगा ना, तो ये इस बिल ऑफ एक्सचेंज को एनकैश करते हैं वहाँ से। तो बी को तो जल्दी जल्दी पैसा मिल गया, लेकिन सौ ही रुपये मिल गए, तो इसने डिस्काउंट पे किसको दिया, ये बैंक को। तो इसका मतलब है क्रेडिट कितने तरीकों से दे सकते हैं, दो तरीकों से। एक तो लोन्स पे, लोन्स के भी फिर दो टाइप्स देते थे ये, एक तो मॉर्टिगेज पे और नॉन मॉर्टिगेज, डिपेंड होता था कितना मनी, और बिल्स ऑफ एक्सचेंज को डिस्काउंट करके। समझ आ रही बात? यानी अगर आपके पास कोई चेक है वो एक लाख रुपए की है, तो अगर आप किसी को दोस्त को कहे <clears throat> मैं आपको ये एक लाख रुपए की चेक देता हूँ, लेकिन ये पोस्ट डेट है, ये दो महीने के बाद कैश होगी, तो मुझे आप एक लाख के बदले अस्सी हज़ार ही दीजिए। तो वही होता है discounting the <clears throat> bill of exchange. Loans were given for productive purposes only and the interest varied between five and six percent. ठीक है, <clears throat> आप देखिए मेन फीचर्स क्या है इसके। To conclude, main features of the Shell's banks include provide cheap credit to traders and artisans, high rate of interest नहीं, वहाँ होता था अगर आपको पता है ब्याज पचास टका बीस टका, तो यहाँ पे वो नहीं है, कम ही है विद इन टेन परसेंट <clears throat> रेंज में। हायर शेयर वैल्यू, क्योंकि इन्होंने इंक्लूड किया था मिडिल क्लास पीपल को भी, तो इनको ज़्यादा नंबर ऑफ पीपल नहीं चाहिए थे, तो इनको लिमिटेड ही लोग थे और शेयर्स कम थे। वाइडर एरिया ऑफ ऑपरेशन, जो मैंने कहा क्योंकि अर्बन एरिया है, अर्बन एरिया को सर्व करना है तो वहाँ ज़्यादा लोग रहते हैं। अर्बन और रूरल का डिफरेंस यही होता है कि <clears throat> वी डिफाइन कि किसको कहा जाए अर्बन एरिया, उसको कहा जाता है कि सर्टन पॉपुलेशन, जैसे अगर टेन लाख पॉपुलेशन है तो आप इसको कह दीजिए अर्बन एरिया है वगैरह वगैरह। तो वाइडर एरिया ऑफ ऑपरेशन था, लेकिन यहाँ पे लाइबिलिटी थी लिमिटेड, <clears throat> यानी दे इनका रेस्पॉन्सिबिलिटी और इनकी लाइबिलिटी मेंबर्स की इतनी ही थी जितना इन्होंने पूल पैसा किया हुआ है, ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट दिस। यहाँ पे ईजी एडमिशन था मेंबर्स का, जबकि वहाँ पे थोड़ा स्क्रूटनी होता था Raiffeisen सिस्टम में। अपने अपने सिस्टम्स थे, मेंबरशिप सिर्फ अर्बन पीपल को देते थे, रूरल वालों को नहीं देते थे। क्रेडिट देते थे, शॉर्टर टाइम पे देते थे, जबकि Raiffeisen सिस्टम क्या देता था, लॉन्गर टाइम। तो आपको ये डिफरेंसेस याद रखनी है। अगर आप इस लेक्चर में कुछ भी याद नहीं रखेंगे ना, मेन फीचर्स आपको दोनों के याद रखने हैं, ठीक है। No strict supervision on utilization of loans, this is again something which is opposite to the Raiffeisen system. वहाँ पे नज़र रखी जाती थी, यहाँ पे नज़र नहीं रखी जाती थी क्योंकि ये शॉर्टर पीरियड के लिए ही देते थे। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिविडेंड, वहाँ पे उन्होंने फंड एक बनाया, रिजर्व फंड, जहाँ पे वो प्रॉफिट्स रखते थे, लेकिन यहाँ पे ये आ, क्या कहते थे, डिविडेंड देते थे, जो भी इनको पैसा देता था ना, वेदर इंटरनली और एक्सटर्नली बाय द मेंबर्स और द नॉन मेंबर्स, तो ये उनको कुछ प्रॉफिट्स प्रोवाइड करते थे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पॉसिबल नहीं होता है, अर्बन में पॉपुलेशन ज़्यादा होता है, रूरल में पॉपुलेशन कम होता है। रूरल में ऑपरेशन भी कम है, इसका मतलब आपको पर वीक कम नंबर ऑफ टाइम्स पे काम करना पड़ेगा, समझ आ रही है। लेकिन अर्बन में आपको बहुत टाइम काम करना पड़ेगा, तो वहाँ पे अगर आपका मैनेजमेंट है ना या वर्कर्स है, तो they might have to work three four days a week, तो वहाँ पे वो पैसे के बगैर काम नहीं करेंगे ना, तो मेंबर्स भी काम करेंगे और वर्क ये जो है एम्प्लॉयज़ उनको भी काम करना पड़ता है, इसीलिए डिविडेंड्स को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। ये काम पे डिपेंड है ना। अगर आपको कोई कहे मुझे अपनी बाइक पे, कोई आपका दोस्त कहे मेरे को कहीं जाना है मुझे ड्रॉप कर दो, एक दो बार तो आप उसको फ्री कर देंगे, अगर if it becomes a routine फिर आप हल्के से कहेंगे आज पेट्रोल का पैसा दे दो, ठीक है, ऐसा this is the way it works. Tenth is no special stress on moral development of members, वहाँ पे मॉरलिटी पे थोड़ा प्रेशर था, ठीक है। यहाँ पे है अगर अच्छे बने लोग ठीक है, लेकिन ज़रूरी नहीं है, अगर इनमें मॉरलिटी पे ज़्यादा स्ट्रेस नहीं था, काम पे ज़्यादा स्ट्रेस था, तो यहाँ पे भी सेम अथॉरिटी किसके पास थी, जनरल बॉडी के पास, ठीक है। चलिए बेटा, I will conclude the today's lecture here only. This was lecture four. अगर मैं अगेन रिपीट करता हूँ, इससे पहले कि आपने लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप पहले उनको देखिए, और साथ ही साथ संडे के जो मैंने कहा आपको सेवन पी एम मैं अपने *Instagram* पे लाइव आऊँगा, तो आप मुझे you can connect me through this I D I Gowhar Shafi. तो this was all for today. तो have a nice day and take care, God bless.